हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे INCOMETAX PORTAL का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था, गवर्नमेंट ने ई कैंपेन स्टार्ट किया है जिसमें फाइनेंशियल ईयर 17-18 की रिटर्न अगर आपने नहीं फाइल की है या फिर कुछ हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस आपने नहीं दिखाई हैं तो आपको ईमेल या एसएमएस सेंड किए जाएंगे सीबीडीटी के थ्रू। अब हम INCOMETAX PORTAL पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इससे रिलेटेड अपडेट देखने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो दोस्तों, पहले आपको अपने INCOMETAX, अ, जो अकाउंट है उस पर लॉगिन कर लेना है। वहाँ पे लॉगिन करने के बाद आपको जाना है my account के अंदर। My account में आपको दिख रहा है कंप्लेंस पोर्टल, तो आपको कंप्लेंस पोर्टल पर करना है क्लिक। जैसे ही आप कंप्लेंस पोर्टल पर क्लिक करेंगे वो आपसे यहाँ पे कंफर्मेशन मांगेगा इस पोर्टल पर जाने की, तो आपको यहाँ से करना है उसे कंफर्म। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे आपके सामने एक नया पोर्टल इस तरीके से ओपन हो जाएगा, कंप्लेंस पोर्टल। इस कंप्लेंस पोर्टल पर आपको काफ़ी सारी डिटेल्स देखने को मिलेंगी, आपकी annual information statement, e campaign, e verification, information access history, e campaign history, e verification history, resources, insight virtual assistant and help. तो अभी यहाँ पे जो पोर्टल, जो भी, अ, डिटेल्स एक्टिवेट की गई हैं, आप केवल और केवल उन्हीं डिटेल्स को यहाँ पे देख पाएंगे। जैसे कि ई कैंपेन की अगर हम बात कर रहे थे, अभी मेरी ऐसी कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, लेकिन अगर आपकी ऐसी कोई है ट्रांजैक्शंस तो किस तरीके से आपको उनके रिस्पॉन्स सबमिट करने हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। तो फर्स्ट आप देख पाएंगे सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शंस। तो अगर आपने कोई सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शंस की हैं तो वो सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे, अ, जो फर्स्ट कॉलम है उसके अंदर दिखाई देंगी। नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न, अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं की है तो वो आपको डिटेल्स यहाँ पे जानने को मिलेंगी। नेक्स्ट आ जाता है हाई रिस्क ट्रांजैक्शंस। अगर आपने कोई हाई रिस्क ट्रांजैक्शंस की है तो आपको यहाँ पे वो थर्ड पॉइंट में दिखाई देंगी। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है कि अब आपको मान लीजिए आपकी इनमें से कोई ट्रांजैक्शंस हैं, कोई आपने सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन की, हाई रिस्क ट्रांजैक्शंस की है या फिर नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न का आपका केस है, तो किस तरीके से आपको वहाँ पे रिस्पॉन्स सबमिट करने हैं, किस तरीके से आपको डाटा वहाँ पे शो होगा, वो मैं अब आपको यहाँ पे दिखाती हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है रिसोर्सेज के अंदर। मैं जस्ट आपको दिखा रही हूँ, मेरे केस में कुछ डाटा अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं जो है आपको यहाँ पे यूज़र गाइड दी गई है, उन यूज़र गाइड्स के ज़रिए मैं आपको वो सभी चीज़ें दिखाने वाली हूँ। तो हम बात कर रहे थे अपनी ई कैंपेन की, तो आपको ई कैंपेन यूज़र गाइड यहाँ से डाउनलोड कर लेनी है।
आप इसे डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आपके रिस्पॉन्स सबमिट करने के लिए। किसी भी तरीके की आपकी प्रॉब्लम है तो उसका रिस्पॉन्स आपको किस तरह से सबमिट करना है सभी कुछ इस गाइड के अंदर दिया हुआ है। ये आपको पोर्टल पर ही मिल जाएगी, वहाँ से आपको ये डाउनलोड कर लेनी है। तो मैंने ये जो है यूज़र गाइड डाउनलोड कर दी और इसकी हेल्प से मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको डाटा शो होगा और किस तरीके से आपको उसका रिस्पॉन्स सबमिट करना है। तो जैसा कि इस पोर्टल पर हम आ चुके हैं, जो हमें यूज़र गाइड के अंदर भी दिखाई दे रहा है, इसमें तीनों जो चीज़ें हैं, तीनों ही ऑप्शंस हैं, उनके बारे में यहाँ पे डिटेल में बताया गया है। तो फर्स्ट जो हमारा ऑप्शन था, पहला आप देख पाएंगे सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन। अगर आपकी कोई ऐसी है तो आपको इस तरीके से स्टेटस जो है शो होगा, फाइनेंशियल ईयर 19-20 पेंडिंग। अगर नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न का आपका केस है तो आपको इस तरीके से शो होगा, financial year 18-19 pending. ITR information अगर आपकी मिसमैच कर रही है, फाइनेंशियल ईयर 18-19 की आईटीआर आपने फाइल तो कर दी है लेकिन उसकी जो डिटेल्स हैं वो मिसमैच कर रही हैं उस डिटेल से जो आप जो सीबीडीटी को रिसीव हुई हैं, तो इस तरीके से आपको जो है अपने पोर्टल पर दिखाई देंगे। इसके बाद हम फर्स्ट केस लेकर के चलते हैं सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन होगा जहाँ पे लिखा हुआ है kind attention taxpayer, submission of response may require ten minutes or more of your time depending on the nature of information. Kindly keep details relating to financial particulars like cash deposit, time deposit, credit card expenditure, property purchase, sale details at handy for ready reference. तो यहाँ पे कहा गया है कि अपनी जो भी डिटेल्स है कैश डिपॉजिट की, टाइम डिपॉजिट की, क्रेडिट कार्ड से अगर आपने कोई खर्चे किए हैं, प्रॉपर्टी परचेज या सेल की है, तो वो डिटेल्स आप अपने पास रखिए। Information displayed may change in future, future subject to the revision of details received by department from the reporting entity. तो जो आपको यहाँ पे information मिलेगी वो हो सकता है फ्यूचर में चेंज हो जाए, डिपेंड करता है जो भी सीबीडीटी को आपसे आपकी इंफॉर्मेशन मिलेगी। You will have option to revise your response in future. आपको ऑप्शन दिया जा रहा है कि फ्यूचर में भी आप अपना जो रिस्पॉन्स सबमिट इस वक्त इस टाइम करेंगे उसे रिवाइज कर सकते हैं। Submission of response by you will help us in validation of information available with the IT department. We deeply appreciate your kind cooperation in this matter. तो यहाँ पे जो है आप रिस्पॉन्स जब सबमिट करेंगे तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये INCOMETAX DEPARTMENT के लिए। नेक्स्ट, अब जैसे ही आप सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन का जो फर्स्ट ऑप्शन हमने लिया था, अगर आपके केस में कोई सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन दिखाई दे रही है तो इस तरीके से जो है इस केस में ये एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, कैश डिपॉजिट दिखाई दे रहा है थर्टी लाख का। यहाँ पे जो ग्रीन मार्क आप दिखाई दे रहे हैं इसका मतलब है कि यूज़र ने सभी रिकॉर्ड्स को कंफर्म कर लिया है। नाउ अब आपको रिस्पॉन्स किस तरह से सबमिट करने हैं, तो ये देखिए, जैसे ही आप आ, को इस तरीके से दिखाई देगा अकाउंट नंबर में कैश डिपॉजिट इतना हुआ है। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, आपको इन ऑप्शंस में से चूज़ करना है। Information is correct, information is not fully correct, information relate to other person या अदर ईयर से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन है, information is duplicate and included in other displayed information, यानी कि ये इन्फॉर्मेशन जो है डुप्लीकेट है, दूसरी जगह आपने ये रिपोर्ट कर दी है। Not aware of this information, आपको इस इंफॉर्मेशन की जानकारी नहीं है। अब यहाँ पे आपको जो है ऑप्शंस दिए गए हैं, अगर आप चूज़ करते हैं कि इन्फॉर्मेशन करेक्ट है तो फिर ये आपको कंफर्मेशन जो है दिखाई देगा। उसके बाद काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, वन बाय वन आप कोई भी इंफॉर्मेशन जो है चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपने रिस्पॉन्स सबमिट किया, information is correct, information confirm. Second है information is not fully correct, तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, वहाँ पे उस तरह के भी रिस्पॉन्स आपको बताया गया है कि किस तरीके से आपको रिस्पॉन्स देना है। फुली करेक्ट नहीं है तो इस तरीके से आपने रिस्पॉन्स डिस्प्ले किया कि पूरी करेक्ट नहीं है, लेकिन जितना भी करेक्ट है वो रिस्पॉन्स आपको सबमिट करना है। अगर किसी दूसरे पर्सन से रिलेटेड या अदर पर्सन से रिलेटेड है तो फिर आपको उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देनी है, जो आपको नीचे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरीके से बेसिकली आप देख पा रहे हैं पूरा ये गाइड है जिसमें आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आए कि किस तरीके से रिस्पॉन्स सबमिट करना है तो आप इस गाइड को फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इम्पोर्टेंट बात करेंगे हमारी INCOME TAX रिटर्न की, जो हमारा सेकंड था। ई कैंपेन अगर हमारा है नॉन फाइलिंग ऑफ रिटर्न को लेकर, जो कि फाइनेंशियल ईयर 18-19 का जो हमने देखा था कि जो हमारी रिटर्न है वो पेंडिंग है। अब हमने ये सेलेक्ट किया, जैसे ही आपने सेलेक्ट किया तो यहाँ पे आपसे रीज़न, रीज़न जो है पूछे जाएंगे। ये देखिए रिस्पॉन्स आपको सेलेक्ट करना होगा, ITR has been filed, ITR has not been filed. अगर आपने आईटीआर फाइल कर दी है या फिर आपने आईटीआर फाइल नहीं किया है, अगर आपने आईटीआर फाइल की है तो फिर आपको यहाँ पे मोड बताना होगा कि आपने पेपर फाइलिंग की थी या फिर ई फाइल की है, डेट ऑफ फाइलिंग, अपना एक्नॉलेजमेंट नंबर और अपना सर्कल, वार्ड एंड सिटी। तो ये सब आपको यहाँ पे फिल करके सबमिट करना है। नेक्स्ट, अगर आपने आईटीआर फाइल नहीं की है फाइनेंशियल ईयर 18-19 की तो आप उसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे रीज़न सेलेक्ट करना है, रिटर्न अंडर प्रिपरेशन की वो भी प्रिपरेशन में है या not liable to file return, जो भी आपका रीज़न होगा आपको यहाँ से सेलेक्ट करके सबमिट करना है। तो इस प्रकार से आप देख पाएंगे बहुत ही यूज़फुल है ये गाइड। यहाँ से देखकर आप जो है अपने रिस्पॉन्स को बहुत ही ईजिली सबमिट कर पाएंगे और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे कॉन्टैक्ट ज़रूर कर सकते हैं। नेक्स्ट, इन्फॉर्मेशन कंफर्म जब आप यहाँ पे करेंगे तो इसको कंफर्म कीजिएगा और उसके बाद आप ये देख पा रहे हैं कि आपके जो रिस्पॉन्सेज है वो सबमिट होंगे और सबमिट होने के बाद आपके रिस्पॉन्सेज किस तरीके से आप अपने रिस्पॉन्स भी व्यू कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको home e campaign, non filing of return, उसके बाद आपका जो कंफर्मेशन, उसके बाद आप रिस्पॉन्स डिस्प्ले का ऑप्शन जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आप अपने रिस्पॉन्स देख पा रहे हैं कि इन्फॉर्मेशन जो है उस पर आपने क्या रिस्पॉन्स दिया है वो भी आपको। नेक्स्ट आप यहाँ पे बहुत important view response and change response दोनों ही ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। जो रिस्पॉन्स आपने सबमिट किया है आप उसे देख भी सकते हैं, अगर आपने उसको चेंज करना है तो वो भी यहाँ पे ऑप्शन आपको अवेलेबल कराया गया है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे रिस्पॉन्स जो है सबमिट करने होंगे। तो ये जो है गाइड इसके लिए आपको ज़रूर फॉलो करनी है। अगर आपके साथ भी इस तरीके की कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपका भी अगर कोई इश्यूज़ आए हैं ई कैंपेन के अंदर, तो किस तरह से आपको उनकी रिप्लाई सबमिट करनी है, ये गाइड आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो ये थी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो, I hope ये आपके लिए है यूज़फुल। आगे भी ज़रूर शेयर करते रहिएगा। Thank you for watching.